Welcome to FOUNDATION CLASSES students. जैसे कि हमने एक सीरीज शुरू कर रखी है ARITHMETIC PROGRESSION की, और उस ARITHMETIC PROGRESSION से आज हमने कुछ क्वेश्चंस करने हैं। आई होप सो कि आपने इससे पिछले वाले वीडियो को जिसमें मैंने फार्मूले पढ़ाए थे आपको समझ आ गए होंगे, आपने वो देखे होंगे। अगर आपने वो नहीं देखे तो पहले प्लीज़ आप उनको देख लीजिए, प्ले, प्ले लिस्ट में पढ़ें, और इसकी प्ले लिस्ट मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन कह रहा है find the sum of first twenty two term. ध्यान से देखो क्या बोल रहा है, find the sum of first twenty two term, यानी कि यहाँ पे हमारे पास कोई एपी है, उस एपी की पहली बाईस टर्मों का हमने सम निकालना है, और उस एपी के कुछ नंबर्स दे रखे हैं, जैसे एट है, थ्री है और माइनस टू, ऐसे सो ऑन, ठीक है, ऐसे करके। तो हमारे पास ए गिवन है, डी हमने खुद निकाला है, सेकंड टर्म से फर्स्ट टर्म माइनस करनी होती है, तो सेकंड से हमने फर्स्ट माइनस की, तो सेकंड से हमने फर्स्ट माइनस की, सेकंड थी थ्री, फर्स्ट थी एट, तो थ्री में से एट माइनस किया तो आंसर आया माइनस फाइव। और एन कितना था, क्योंकि फर्स्ट ट्वेंटी बोला इसने, तो एन कितना आया ट्वेंटी टू। तो सम निकालने का जो फार्मूला है पहले एक बार देख लीजिए, हालांकि पहले हमने डिस्कस किया हुआ है। सम निकालने का फार्मूला होता है S N is equal to N by two bracket two A plus N minus one D. तो इसमें हमने अब जस्ट सीधा ही डायरेक्ट ही मैंने वैल्यूज पुट करके निकाला है। एस ट्वेंटी टू है क्योंकि हमारे पास बाईस टर्मों का सम निकालना है, तो एन की जगह ट्वेंटी टू बाई टू हो गया, टू इंटू एट, एट हमारी फर्स्ट टर्म थी, प्लस एन माइनस वन था, तो एन कितने थे twenty two minus one, D कितना था माइनस फाइव। तो इस टू से ट्वेंटी टू कट गया तो इलेवन आ गया, एट टू जा sixteen plus twenty one minus one twenty one हो गया, तो ये माइनस फाइव यहाँ पे क्या करेगा मल्टीप्लाई करेगा, ये twenty two minus one twenty one है। अब इलेवन ये सिक्सटीन आ गया और ट्वेंटी वन इंटू फाइव करेंगे तो हमारे पास इसका आंसर आएगा माइनस वन जीरो फाइव। अब हमने क्या किया, माइनस वन जीरो फाइव में से सिक्सटीन को माइनस करना है, क्योंकि आप भली भांति जानते हो कि बड़ा नंबर नेगेटिव है और छोटा नंबर पॉजिटिव हो, तो हम जहाँ पे मैथमेटिकल ऑपरेशन जो यूज़ होगा वो माइनस वाला ही होगा, सब्ट्रैक्शन वाला ही, लेकिन आंसर जब आएगा तो साइन वही रहेगा जो फिगर हमारे पास बड़ी होती है। तो माइनस एटी नाइन, अब इलेवन को माइनस एटी नाइन से हमने क्या किया मल्टीप्लाई किया, तो हमारे पास जो एस ट्वेंटी टू आया वो कितना आया minus nine seven nine. Students I hope so कि आपको ये क्वेश्चन बहुत आसान था और आपको इजीली समझ आ गया होगा।
तो आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। Let's start question number two. If the sum of the first 14 terms of an AP is 1050. Students, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, बस ऐसे वाले क्वेश्चन एग्जामिनर एग्जाम में जरूर डालता है। बड़ा ध्यान से समझना, बड़ा ध्यान से देखना, कोई बात आपको बिना समझ आए छूटनी नहीं चाहिए, आपको हर बात को बड़ा ध्यान से समझना है। क्या कह रहा है, if the sum of the first 14 terms of an AP is 1050, यानी कि जो सम ऑफ 14 टर्म्स है वो कितना है, 1050, ठीक है। And its first term is 10, यानी कि जो ए दे रखा है फर्स्ट टर्म हमारे पास क्या है, 10 दे रखी है। And find the twentieth term. कुछ मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा ब्रेन एप्लीकेबल करना है यहाँ पे, थोड़ा सा फार्मूले के साथ खेलना है, और अब खेलेंगे तो क्वेश्चन बड़ा इजीली निकल जाएगा। एस फोर्टीन दे रखा, ए दे रखा, ए ट्वेंटी, बट ए ट्वेंटी हमने फाइंड करना है। और आपको देखिए ए ट्वेंटी के लिए हमारे पास फार्मूला क्या बनेगा यहाँ पे, ए प्लस नाइनटीन डी। देखो ए ट्वेंटी ही निकालना था हमें, हमें बाकी क्वेश्चन से कोई मतलब नहीं ऊपर क्या है क्या नहीं, बट जरूरी चीज़ें जो निकालनी वो देखिए। ए गिवन है, नाइनटीन बी वैल्यू से फिक्स वैल्यू हमारे पास, डी हमारे पास नहीं है। तो यहाँ जो मेजर जंबल है वो यही है कि सम दे रखा है और डी निकालना है, और सम से डी कैसे निकालेंगे, कुछ नहीं करना, बड़ा सिंपल है, बस आप ध्यान से देखोगे तो हो जाएगा। वैसे तो मैंने यहाँ पे डी निकालने का एक सिंपल सा फार्मूला यहाँ पे बना दिया है, आप इसको मेमोराइज भी कर सकते हो, बट आप मैं चाहूँगा कि आप इसे मेमोराइज नहीं करना, क्वेश्चन को समझना और इस फार्मूले तक खुद पहुँचना, ड्राइव करने तक, ताकि वो काम ज़्यादा आसान हो जाएगा। अगर फार्मूला मेमोराइज करके जाओगे पेपर में, फार्मूला भूलने के चांसेस हैं, क्वेश्चन गलत होने के चांसेस हैं। तो इसलिए ऐसे मैंने आपकी सुविधा के लिए बना दिया। ये उन बच्चों के लिए बड़ा इफेक्टिव रहेगा जिनको कंसेप्ट का पूरा पता है और उन्होंने TEMPETITIVE EXAMS में जाना और सिर्फ टाइम वेस्ट किए बिना डायरेक्ट फार्मूला लगा के आंसर निकालने हैं, तो उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। बट आपके एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से आपको फार्मूला याद नहीं करना, समझना है ड्राइव कैसे हुआ। ड्राइव भी मैंने इसी से किया है। तो आइए अब S fourteen, fourteen by two, two into ten plus thirteen D. तो आपको पता ही है ये फोर, ये एन फोर्टीन था हमारे पास, तो यहाँ एन की जगह फोर्टीन आया बाय टू, ए हमारे पास गिवन था, ए डाल दिया, फिर एन माइनस वन, फोर्टीन में से एक गया तो थर्टीन रह गए, तो डी तो हमें निकालना है, बस कुछ भी नहीं है। अब एच फोर्टीन की वैल्यू दे रखी है, वैल्यू पुट कर दी हमने, तो पुट करने के बाद हमारे पास यहाँ पे डी की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ से फोर्टीन से जहाँ से काटेंगे सात आएगा, सात से इसको काटा हमने तो वन फिफ्टी आ गया, तो ये वाला ट्वेंटी यहाँ पे ट्रांसपोज किया तो वन थर्टी रह गया, वन थर्टी को हमने थर्टीन से डिवाइड किया तो आंसर आ गया हमारा टेन।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे टेन ही हमें निकालना था और एक्चुअली जो क्वेश्चन में पूछ रखा है वो पूछ रखा है ए ट्वेंटी। ए ट्वेंटी क्या था, A plus nineteen D, A हमारे पास टेन था और डी भी टेन है, तो nineteen into ten one ninety हो गया और डी ए हमारे पास टेन था, वन नाइन्टी और टेन टू हंड्रेड। जो क्वेश्चन मैं पूछा था वो हमने अब निकाल लिया है। आई होप सो कि आपको ये क्वेश्चन बड़ा इजी लग गया होगा अब और आपको समझ भी आ गया होगा। आप ट्राई करें इसको, ऐसे क्वेश्चन बार बार निकाल लें ताकि आपको ये बिल्कुल वो क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। स्टूडेंट्स आइए कुछ फार्मूले आप नोट कर लीजिए जो आपके कुछ COMPETITIVE EXAMS में आके आपको फ़ायदा पहुंचाएंगे। अगर कभी एपी आ गई है और पूछा है उन्होंने एपी पॉइंट ऑफ व्यू से कि सम ऑफ नेचुरल नंबर्स, कोई भी एक सीरीज दे रखी है नेचुरल नंबर की, ठीक है, नेचुरल नंबर बोला, नेचुरल नंबर याद रखना, तो उनका सम, जैसे लेटेड भी वो पूछ लें कि first fifty natural numbers, first hundred natural numbers, first thousand natural numbers, तो ऐसे के लिए कहीं भी कुछ ज़्यादा परेशान नहीं होना, सिंपल ये फार्मूला अप्लाई करो और सम आपके पास होगा S N is equal to N by two N plus one, ये आ जाएगा आपका किसका, नेचुरल नंबर का। अगर उन्होंने आड पूछ लिया है तो आड अगर एन हमारे पास गिवन है, वही फर्स्ट फिफ्टी आड नंबर या फर्स्ट हंड्रेड आड नंबर्स या फर्स्ट थाउजेंड आड नंबर्स, तो जितने एन की वैल्यू दे रखी है उसी का स्क्वायर कर लेना हमने। इसी तरह इवन में हमने एन गिवन है तो फार्मूला क्या बनेगा इवन में, N N plus one. I hope so कि आप ये तीनों फार्मूले अपनी डायरी में नोट कर लेना, बड़े इंपॉर्टेंट है और बार बार इनको ध्यान देना ताकि आपको आगे जाके COMPETITIVE EXAMS में इनका आपको फ़ायदा मिले। तो आइए चलते हैं, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, how many terms of the AP nineteen seventeen twenty five must be taken to give a sum of six thirty six. यानी कि हमारे पास सम गिवन है, एपी का पैटर्न दे रखा है और हमें यहाँ पे टर्म्स पूछे, यानी कि एन निकालना है। तो स्टूडेंट्स आप मेरे इस वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे, आपने इससे पहले वीडियोस देखे हैं, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अगर आप चैनल पे नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुँचे ताकि और बच्चों को भी फ़ायदा मिले। तो आइए इस क्वेश्चन को निकालते चलिए। ए हमारे पास नाइन है, डी हमारे पास एट है, डी हमने यहाँ पे निकाला है सेवनटीन माइनस नाइन करके, सेवनटीन में से नाइन निकाले तो एट बचे, एन हमें निकालना है, S N six thirty six दे रखा है। तो हमने क्या करा, हमने एस एन का फार्मूला लगा के सिर्फ वैल्यूज पुट की है। एन हमारे पास नहीं था तो एन बाई टू ही रखा, two A two into nine plus N minus one D, D eight था, तो एस एन कितना था सिक्स थर्टी सिक्स। इसी तरह N by two, two nine से एटीन हो गया, एट एन हो गया, माइनस एट हो गया, सिक्स थर्टी सिक्स हो गया। अब एटीन में से एट गए तो टेन प्लस एट एन हो गया, N by two six thirty six. अब यहाँ पे टू कॉमन किया, यहाँ पे वो टू और टू यहाँ से कट जाएगा आगे, तो हमारे पास कटने के बाद जो इक्वेशन बनेगी वो बनेगी five n plus four n square equal thirty six. देखिए कैसे, एन बाई टू तो टेन प्लस एट एन था, तो यही एन पहले इससे मल्टीप्लाई कराया तो ये हो गया टेन एन, यही एन इससे मल्टीप्लाई कराया तो एट एन स्क्वायर हो गया divided by two six thirty six. तो यहाँ से दोनों से टू हमने कॉमन किया ताकि ये नीचे जो डिवाइड कर रहा है ये टू हमारा कैंसिल आउट हो जाए। तो इसको टू से डिवाइड किया तो फाइव एन आया, इसको टू से डिवाइड किया तो फोर एन आया। तो हमारे पास जो इक्वेशन बनी four n square plus five n minus six thirty six equal to zero. अब यहाँ पे देखो हमारे पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हमने ब-, दो तरीके सीखे थे, एक splitting of the middle term और दूसरा कंप्लीटिंग द square method से। इस क्वेश्चन को हम कैसे निकालेंगे, कंप्लीटिंग द square method से। तो वही किया, वो मेथड आपको पता ही है। फार्मूला क्या था, x equal to minus b plus minus b square minus four a c by two a. A हमारे पास कितना फोर है, बी हमारे पास फाइव है, सी हमारे पास माइनस सिक्स सिक्स है। हमने वही वैल्यूज यहाँ पे एन निकालने के लिए minus five plus minus five का square minus four into four into six thirty six, ये माइनस का था तो आगे जाके ये प्लस का बन जाएगा। तो minus five plus minus root में ट्वेंटी फाइव आ गया फाइव का स्क्वायर, और ये one zero one seven six divided by two four जा एट। अब इनको दोनों को सम किया तो ten to zero one root में है प्लस माइनस बाहर क्या था माइनस फाइव। अब आपको पता है ये हमने एक पीछे एक प्लेलिस्ट बना रखी है square root वाली, जिसमें जो परफेक्ट square होते हैं उनका रूट कैसे निकालना होता है। अगर अब वो नहीं देखी तो वहाँ देखें, नहीं तो इसको रूट निकालने में काफ़ी टाइम लगेगा पेपर में। अगर वो प्लेलिस्ट देख के अपनी प्रैक्टिस कर लें ताकि आपका पेपर में टाइम बचे, तो टाइम बचे तो फ़ायदा हो जाएगा। देखिए ये पहला डिजिट वन था, तो अंडरस्टूड है, इसका जो रूट आने वाला है वो वन होगा या फिर नाइन होगा, तो हमने यहाँ वन लिया, फिर सेकंड डिजिट छोड़ दिया, थर्ड हंड्रेड टू था तो टेन टेन से हंड्रेड होते हैं तो मैंने टेन लिखा, ठीक है। टेन इंटू इलेवन करते तो एक सौ दस होते, इसलिए हमने बड़ा नाइन नंबर यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया, छोटा एक्सेप्ट कर लिया टेन, तो एक सौ एक आया। अब एक सौ एक में से पाँच गए तो नाइन्टी सिक्स बाई एट हो गया, आंसर आया ट्वेल्व। सेकंड कितना आएगा, minus five minus one zero eight by eight, understood है। यहाँ पे आंसर हमारा माइनस आने वाला और माइनस में एन कभी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे उससे नंबर ऑफ टर्म्स पूछिए और टर्म्स कभी पॉइंटों में नहीं होंगी, वो हमेशा नंबर में होंगी, ठीक है। तो इस हमारा आंसर आ गया ट्वेल्व। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में जो वैल्यू क्या आई है एन की, वो ट्वेल्व आ गई है। स्टूडेंट्स I hope so कि आपको ये आज के बताए हुए सारे क्वेश्चंस आपको समझ आ गए हैं। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और लोगों तक पहुंचाएं और बच्चों को फ़ायदा हो। Thank you students.